sapna choudhary कहानी एक सितारे की। जब हम किसी लड़की के बारे में बात करते हैं तो अक्सर उसकी सुंदरता, संस्कार और शिक्षा आदि के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन जब किसी लड़की के बारे में बात करते हैं कुछ ऐसा है, है जहां हरियाणा की एक साधारण सी लड़की अपने हिम्मत और हौसले से लाखों लोगों के दिलों की धड़कन और आंखों का तारा बन जाती है। हम बात करने जा रहे हैं हरियाणा की मशहूर डांसर और सिंगर sapna choudhary के बारे में। सपना केवल हरियाणा में ही नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश, राजस्थान, दिल्ली और पंजाब में भी काफ़ी मशहूर हो गई हैं। जन्म और परिवार। जैसे कि कई बार सुना गया है कि सपना रोहतक की रहने वाली है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सपना का घर भी रोहतक में नहीं है। सपना का जन्म 25 सितंबर 1990 को दिल्ली के पास के गांव महिपालपुर में अपनी ताई जी के घर हुआ। सपना नजफगढ़ के एक मध्यम वर्गीय परिवार से थी। सपना के पिता एक प्राइवेट कंपनी में काम करते थे। सपना की 12 साल की उम्र में उनके पिता का देहांत हो गया था। पिता के बाद सपना के परिवार में उनकी माँ, बड़ी बहन और एक छोटा भाई है। Success story. दोस्तों, वैसे तो लाखों लोग सिंगिंग और डांसिंग में अपना नाम कमाने आते हैं, पर सपना की बात कुछ अलग ही है। पिता के निधन के बाद मां नीलम चौधरी और भाई बहन की जिम्मेदारी सपना ने अपने कंधों पर उठाई। 12 साल की उम्र में सपना ने ऑर्केस्ट्रा में गाना शुरू कर दिया। उस समय सपना का मुख्य मकसद पैसे कमाना था। धीरे धीरे सपना की जादुई आवाज़ लोगों तक पहुंचने लगी। ऐसे ही सिंगिंग और डांसिंग को न सिर्फ अपना करियर बनाया बल्कि इसी के दम पर अपने पूरे परिवार को चलाया। लेकिन सपना को अपनी असली पहचान तब मिली जब उन्होंने अपना खुद का पहला गाना गाया। सपना के पहले गाने सॉलिड बॉडी ने उन्हें चंद दिनों में ही हरियाणा की फेमस स्टार बना दिया था। स्ट्रगल। बचपन से ही सपना ने अपने सपनों को साकार करने की जिद ठानी थी। वो सपना जो उन्होंने बचपन में देखा था। संघर्ष आज भी जारी है, लेकिन कामयाबी भी कदम चूम रही है। लेकिन दोस्तों, कहते हैं न, कामयाबी इतनी आसानी से नहीं मिलती। यहाँ तक पहुँचने के लिए सपना को कई संघर्ष करने पड़े। 17 फरवरी 2016 को गुड़गांव के चक्करपुर में आयोजित एक कार्यक्रम में sapna choudhary ने रागनी बिगड़ गया गाई थी। इस रागनी के कारण sapna choudhary विवादों में आई। इस रागिनी के जरिए उन्होंने दलितों पर सवाल उठाए थे और जातिसूचक शब्द बोले थे। इस पर दलित समाज बिगड़ गया और कहा गया कि गीत के माध्यम से उन्होंने पूरी जाति को बावला कहकर अपमानित किया है। हालांकि मामले में सपना ने माफी मांग ली थी, लेकिन फेसबुक पर उनके खिलाफ अभियान छेड़ा गया था।
जिस पर लगातार उनके खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणियां की जा रही थीं। रोज आ रहे कमेंट्स से sapna choudhary इतनी आहत हुई कि उन्होंने जहर खाकर जान देने की कोशिश की। sapna choudhary सपना के शोज में दीवानगी का आलम गजब का होता है। सपना के गांव में शरारत भरा जो डांस होता है उस पर लाखों युवा फिदा हैं। इसलिए सपना जब भी परफॉर्म करती हैं तो मंच से लेकर पंडाल के चारों तरफ लोग झूमते नजर आते हैं। रागनी के जरिए सपना बेहद देसी अंदाज में लोगों के सामने परफॉर्म करती हैं। उनके गाने, अदाओं और डांस पर लाखों रुपए बरसते यहीं। लाखों लोग सपना के दीवाने हैं और जहां भी जाती हैं भीड़ लग जाती है। सपना मिसाल है उन लोगों के लिए जो ये सोचते हैं कि बेटा ही परिवार की जिम्मेवारी संभालता है। sapna choudhary किसी बेटे से कम नहीं है। कम पढ़ी लिखी होने के बावजूद सपना अपने हुनर के दम पर करोड़ों लोगों के दिलों पर राज कर रही हैं।